नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त आपका होश्ट और आप देख रहे हैं RK Trading दोस्तों अस्तारिक है 3 मार्ज 2020 और यहां पर निप्टी इंडेक्स की अंसिस करेंगे देखेंगे निप्टी इंडेक्स डेली बेस पर जैसा की लेकर आता हूँ आप लोगों के लिए त तो आज फिर से हाजिर हूँ उसके अंसिस लेकर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिएगा उसके सारे लेवल बताऊंगा इंटारेक के लेवल गडाप गडाउन में क्या करना चाहिए नॉर्मल कर्णिशन में क्या करना चाहिए तो इस सारे चीशों को देटेल में संदाने की कोशिश करूँगा तो चलिए अपना इंपॉर्टेंट फीड़एक देना बिल्कुल भी ना भूले वीडियो के कमेंट सेक्शन में जैसा कि मैं हमेसा आप लोगों से कहता हूँ तो आज कि अगर निप्टी की क्लोजिंग देखें तो आपको पॉज यानि कि 11600 के ऊपर जब तक नहीं जाएगा मैं पॉजिटिव नहीं रहूँगा मैं नूट्रल व्यू में रहूँगा ठीक है और 11000 के नीचे मैं भागने वाले मूड में रहूँगा ठीक है मैं अपना ओवरूल एक कंडिशन बता रहा हूँ कि 11600 के ऊपर जब तक नहीं ज कि जल्दबाजी में इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए उसमें मैंने बताया था कि 11000 का लेवल अगर ब्रेक होता है तो कट करके एक बार सारा पॉर्टफोलियो जिरो करके निकलने में भलाई है कि इसके बात काफी है भी लेवल आपको नीचे के देखने को मिल सकते हैं ल भी लेवल जो ऐसे करके आया है ना फिर यह ऐसे करके आया फर एसा चारे के बात करें सलके एक पंचेगा तो भी यह पनżejते की गा आपए अगर आप एक चीज़ देखेंगा तो निप्टी न आज कुछ गेन नहीं किया, मैं आपको इंटाड़ा के जब चार्ट पर लेके जाओंगा फिर समझाने की कोशिज करूँगा, कि ज्यादा कुछ गेन किया नहीं है, जो उसने गैप अपन हुआ उसको बस उसने मेंटेन अब देखें निप्टी ने कहा कि यह बड़ी वाली केंडल है जो कल की 11,132 का जो क्लोजिंग हुआ था उसके शैडो में यह टेड कर रहा है, तो यह इसका हाई पॉइंट जो कि 11,435 के आसपास का रहा है यह 450 राउंड फिगर में और इसका लो पॉइंट जो कि 11,000 के दिश्टेंज वाले और यहीं पर देखेंगे इस दो लेवल के पास पहले अक्टूबर मन्त में स्टॉक्स ने एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस दिन बिताये थे इस लेवल के पास अक्टूबर 2019 में दस दिन बिताये थे continue निप्टी ने तो अभी त अब लेवल की बात करेंगे कि अगर यह ओपन होता है इस कंडिशन में जहां कि आज की इसकी क्लोजिंग है लेकिन हमें इस बात को ध्यान में रखना है कि इसने लो लगाया था 11,150 के असपास का क्लोजिंग क्या है 300 पर यानि कि वहां से 1,500 पॉइंट पॉइंट और 10,300 के पास में कहीं हो जाता है अगर यह 11,300 के पास में उपन हो जाता है दोस्तों जैसा की क्लोजिंग है तो हमें गया हते ल 11300 पर छाण कम हो चाहिक है 11300 अब देखिए 11300 पर जैसे हमने लाइन लगाया तो यह हमारे लिए क्या डिसीजन है यह हमारे लिए वेट ये वेट और प्वाच का डिसीजन है क्यूं क्यूंकि प्रीबियस अगर आप देखेंगे तो वह रिजिस्टेंस का काम कर रहता है बाइड का पोजिशन सोचएंगे। लेकिन कभ सोचेंगे। इस बात को भी ध्यान रखें। gj जब तक ए 11340 को ब्रेक नहीं करता हम बाइड का पोजिशन नहीं बनाएंगे। हम buy का position 11340 के उपर बनाएंगे और यह 11340 क्या है वो आज का high point है इस बात को याद रिखे इसके उपर की मुझे closing चाहिए कल 11300 पे open हो जाए हो जाए कोई दिकत ने हमें buy नहीं करना हम buy करेंगे 11340 के उपर target उसमत 11400 का आपको यहां पे से मिल सकता है लेकिन यह तो हुआ साफ साफ इंडिकेशन है सेल का क्यूंकि पहले ही यहां पे हमें दिख रहा है यह resistance लेबल है और 11300 एक round figure का number है जो कि एक psychological resistance लेबल का का काम करेगा तो 11300 के नीचे यह 11290-280 इस तरह से break करते हुए नीचे की side में आता है तो सेल का position बढाएंगे target हमारा 11250 का और 11220 का होग अब 11220 का दूसरा target क्या होगा सेल कंडिशन में वह आज का कहिन कहीं opening अगर आप ध्यान देखें 11217 पे अज open हुआता है round figure ले ले लेता हूं 11220 तो हमारा second target 1220 का दोस्तों आपको देखने को सेल कंडिशन में मिल सकता है कब जब 11300 के नीचे sustain करना स्टाट कर देगा और lower low बनाएगा 11300 1290 280 इस तरह से यानि कि यह open हुआ 11300 पे ऐसे गया ऐसे गया उपर गया फिर नीचे फिर इसको अगर ब्रेक करता है तो हमारा यहां सेल का लेवल बनेगा और stop loss यहां पर लगाएं उस पर जो भी प्राइस होगा इस जगा पर वह हमारा stop loss होगा target हमारा 1250 से 1220 इसका देखने को मिल सकता है normal condition में तो उपर जाता है तो 11400 तक maximum और नीचे आता है तो 11250 से 220 तक maximum किस condition में जब 11300 के पास open होता है तो उपर और नीचे पे यह काम हम जो कर सकते हैं अब अगर इसी चीज़ को मैं इंट्राडे के भी लेबल दिखा इंट्राडे का भी चार्ट कि भी बात कर लेते हैं कि कल अगर निप्टी gap up या gap down है सबसे पहले चलिए अब हम लोग gap up की बात कर लेते हैं आज का जो high लगा है close किया 11300 वहां से हम 50-60 point gap up की बात करते हैं gap up होने का तो बहुत हो सकता है कोई बड़ी बात नहीं लेकिन मान की चलता हूं कि 50-60 point यह gap up open ह होता है 11350 के पास में यह कहीं open हो जाता है 11350 के अगर हम बात करें तो आज का जो high लगाया है उसके पास की कहीं बात हम लोग कर रहे हो है 340 का है तो जाए चिवाद है उसके high के पास जब यह direct open हो रहा है यह कल का high यह price है और आज direct nifty निप्टी यहीं पर open हो जाता है अगर जाता है इसके पास में तो इसका मतलब यह line तो resistance का था तभी तो नीचे आकर close किया 303 पर इहां sustain नहीं किया 303 पर आ गया इसका मतलब यह क्या line बन गया यह resistance line बन गया यह price तो 11350 के पास अगर direct open हो जाता है और इस तरह से वो नीचे आता है 340, 330 इस तरह से तो क्या बता र तो 11,250 का, लेकिन पहले 11,300 का तार्गेट आजाएगा, और ज़रूरी नहीं कि नीचा आजाएगा, यह हो सकता है, 11,350 पर इस तरह से ओपन हो गया और यह फिर उपर ही चलने लग गया, ऐसे ऐसे इस तरह से ऊपर ही चलने लग गया, तो जो उस वक्त हाइर हाई बनागा, जि नीचे आता है वापस 60-50 ऐसे और यह फिर यहां से उपर की सैड में ऐसे जाएगा यह जब इस high को break करेगा ना तो हमारा buy का level यहां पर बनेगा उस वक्त जो भी price हो हो सकता है वो 370 का price हो तो यह हमारा टार्गेट हमारा उपर है 11,450 तक का, पहला टार्गेट 11,400 का होगा, दुस्ता है 11,450 का होगा, यह आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, दोस्तों, gap-up बाले condition में, यानि नीचे आएगा gap-up बाले condition में, तो यह condition उपर जाएगा, तो यह condition आपको अपलाई करना पड़ेगा, अब जरा हम gap-down की भी बात कर लें, इसके पहले में बता दूँ कि अपना important feedback देना बिल्कुल भी ना भूलें, मैंने bank nipty index analysis का वीडियो डाल दिया है, nipty pharma का वीडियो डाल दिया है, इसे साथ में IT stocks की भी analysis में डाल लिया, अब मैं nipty की analysis कर रहे हैं, उसके मैं 3 star का वीडियो लेकर आऊंगा जो 3 stocks intraday के लिए लेकर आता हूं, तो बने रहे हैं चैनल के साथ जुडे रहे हैं, अब देखे gap-up की बात तो हमने कर लिया, अब हम लोग जरा gap-down की भी बात करेंगे, gap-down की बात करते हैं, तो gap-down की बात अगर करें, तो gap-down वापस अग यहां से 50 points नीशे ले ले लेते हैं, 11000 के बात बात की बात की बात के साथ जुडे हैं, तोím जो आज़ा यहां बात लेकर याँ यहाां पर से 210 तक का आपको को देखने को मिल सकता है, अगैन यहां से फिर एक बाइग देखने को मिल सकती है, इस लेवल को टेस्ट करने के बाद वापस बाइग की लेवल बन सकती है, लेकिन कब 210 का टारगेट होगा,odka 200 का कब टारोगयट होगा, डारेट 11250 पर होगा तो सेल नहीं कर देन करने की कुछिस करेगा याननी गैर है 1100 150 का target हम ये लेके चल सकतें लेकिन अगर यह 1250 फर उपन होकी यह नीचे नहीं आता है यह उपर चला जाता है फिर हम क्या करेगी तो हम बाइके साइड में जाएंगे लेकिन कब बाइके में जाएंगे इस बात को भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा अगर यह 1250 के ऊपर सस्टेन कर गया 15-20 मिनट इसका मतलब यह इस लेवल को नहीं ब्रेक करना चाहरा है 11250 पर उपन हुआ और 1260 चला गया अब फिर वापस नीचे 1250 नीचे वापस आया फिर 240 आया वापस उपर की तरफ में गया और यह 1260 को प्रेक गया तो हम यहाँ पर बाय का लेवल बनाते हैं टार्गेट हमारा 11300 का और दूसरा टार्गेट हमारा 11340 का देखने को मिल सकता है दोस्तों यह हुआ गैप डाउन में ऊपर जाने के कंडिशन में और यह हुआ गैप डाउन में नीचे आने की कंडिशन में यह वाला काम करना है अब जरा हम इसका इंट्राडेकर चार्ट देखें तो मैंने क्यों बोला था कि इसने कुछ गेन नहीं किया है बलकि जो gap up open वा तो बस इसको maintain किया है तो चलिए हम लोग इसका इंट्राडेकर 15 मिनिल का चार्ट देखते हैं फिर पता आपको चल जाएगा देखें इंट्राडेकर अगर चार्ट देखने की बात करें तो यह पहली कैंडिल है आप देखें ध्यान से यह जो gap up open हुआ है और इसका high देखें ठीक है इसी high के पास में आके यह कहीं close कर रहा है देखें यह उपर open हुआ थोड़ा सा high लगाता है फिर नीची आके वापस जो लो बनाया था उसको खतम करके वापस उसी high के पास में कहीं ना कहीं आके close कर रहा है इसका हम देखें इसने जो gain किया जो gap up open हुआ ना बस उसको maintain किया नया इसने कुछ gain ने किया होता कि यह gap up open हुआ इस तरह से उपर चला जाता है तो हम मानते कि हाँ इसमें कुछ अच्छा moment आया लेकिन यह तो gap up open होके फिर यह नीचे आया और अच्छी किस्मत यह रही कि यह इस level को previous close के नीचे गयाने अगर यह previous close के नीचे चला जाता तो हालत खराब हो जाती है अब कल depend करता है कि कल अगर यह 11,350 के उपर में निकलता है तो buy का level बनेगा इंट्राडे के चार्ट पे 11,400 के target के लिए लेकिन अगर कल यह वापस से नीचे ब्रेक करता है 11,250 को cut देता है 11,300 को ब्रेक करता है नीचे की side में तो फिर sale का level activate हो जाएगा 11,250 जादा बेहतर होगा अगर इस line को break करता है तो sale का condition activate होगा और target 11,200 तक का भी मिल सकता है दोस्तों आपको इंट्राडे का यह चार्ट पे तो यह मेरा Nifty index पे अपना view है यह index का चार्ट है मेरी analysis और वीडियो पसंद आता है मुझे comment सक्षे में जरूर बताएगा दोस्तो आपके comment से काफी motivate होता हूँ तो अब मैं इसके बाद bank Nifty का analysis लेकर आऊँगा जुड़े रहे है चानल के साथ मिलते हैं next video में तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों